तो आपके bike का इंजन का लाइफ बढ़ जाता है। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपकी bike में आपको कौन सा engine oil यूज़ करना चाहिए। क्या है ना कि बहुत सारे लोग bike चलाते हैं बट उनको ये पता नहीं होता है कि कौन सा engine oil आपकी bike के लिए बेस्ट होता है। क्या है ना कि जैसे आप लोग खाना खाते हो तो खाने में आपको ये चीज़ पता होती है कि ये खाना आपके सेहत के लिए सही रहेगा और ये खाना नहीं रहेगा। तो वैसे ही bikes में भी होता है, कुछ तरीके के इंजन ऑयल्स आपके bike के लिए अच्छे नहीं होते हैं, कुछ तरीके के engine oil आप लोगों के bike के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं। तो ये सब चीज़ें कैसे करनी है, तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों को यहाँ पे engine oil के टाइप्स के बारे में बता दूँ। तो जनरली तीन तरीके के इंजन ऑयल्स आते हैं। पहला आता है नॉर्मल engine oil जो बहुत ही सस्ते होते हैं। दूसरा आता है सेमी सिंथेटिक या फिर इंडियन लैंग्वेज में बोले तो सेमी सिंथेटिक। तो सेमी सिंथेटिक engine oil जो होते हैं थोड़े से मतलब ज़्यादा कॉस्टली नहीं होते बट थोड़े से कॉस्टली होते हैं compare to normal engine oil. और इसके बाद आता है तीसरा तरीके का यानी कि फुल्ली सिंथेटिक engine oil. तो फुल्ली सिंथेटिक engine oil बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होते हैं बट उनकी परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छी भी होती है। तो आप लोगों को तीनों में से कौन सा engine oil यूज़ करना चाहिए? जनरली तो मैं आपको ऐसा रिकमेंड करूंगा कि अगर आप लोग जो है वो एक तरीके से बजट है तो डेफिनेटली गो फॉर सेमी या फिर फुल्ली सिंथेटिक engine oil, जिससे आपके इंजन की लाइफ अच्छी रहेगी, आपका इंजन स्मूथ रहेगा, आप लोगों को अच्छा माइलेज मिलेगा, आपका इंजन बहुत ही कम हीट होगा। ये सारे बेनिफिट्स जो है वो engine oil के होते हैं। बट क्या होता है ना कि स्टिल अगर आप लोगों का बजट नहीं है या फिर आप लोग अगर ये सोच रहे हो कि मेरे लिए पर्सनली कौन सा engine oil अच्छा हो सकता है, तो ये डिपेंड करता है आप लोगों के राइडिंग कंडीशन के ऊपर, यानी कि आप लोग किस तरीके से bike चलाते हो या फिर आप लोगों के bike चलाने का जो एक तरीके से वे है वो कौन सा है। तो यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि पहला यूज़ यानी कि जिन लोगों को नॉर्मल यूज़ करना है, फॉर एग्जांपल कि मैं जैसे रहता हूँ थाने में और मुझे सिर्फ थाने सिटी में ही घूमना है ज़्यादा करके bike लेने के, और वहाँ पे ट्रैफिक ज़्यादा हो नहीं हो, कौन से कौन से टाइम पे ट्रैफिक ज़्यादा होता है, कौन से कौन से टाइम पे लाइक ट्रैफिक बहुत ही कम होता है, और वैसे सिचुएशन में मुझे घूमना है और बहुत ही मतलब बोलते हैं ना कि डेली सिर्फ दस किलोमीटर के अंदर का ही काम करना है, तो वैसे सिचुएशन में मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप लोग अपने पैसे बचाओ और जनरली नॉर्मल engine oil के लिए जाओ। क्योंकि अगर आप लोग fully synthetic engine oil afford कर सकते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, बट अगर आप लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हो तो नॉर्मल आप लोग वहाँ पे पैसे बचा सकते हो और नॉर्मल engine oil यूज़ कर सकते हो। वहाँ पे आप लोगों को बेनिफिट भी अच्छे खासे मिल जाएंगे, क्योंकि फुल्ली सिंथेटिक engine oil जो है उसमें आप लोग पैसे ज़्यादा करोगे और उसमें जो आप लोगों को अगर ज़्यादा परफॉर्मेंस है तो वहाँ पर वो आप लोगों को बेनिफिट देगा, नहीं तो नॉर्मल के लिए तो ज़्यादा करके वो यूजलेस ही होने वाला है। तो वहाँ पर आप लोग अपने पैसे बचा सकते हो। उसी के साथ साथ अगर आप लोग जो है वो नॉर्मल सामान कैरी करने वाले हो, जैसे मैंने आपको बोला कि दस किलोमीटर के अंदर ही अगर आप लोगों का डेली ट्रैवल है तो नॉर्मल engine oil काफ़ी अच्छा चॉइस हो सकता है।
अब engine oil कौन सा लेना चाहिए, तो नॉर्मल engine oil में बहुत सारी अच्छी कंपनियां आती है, आप उसमें से कोई भी चूज़ कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर आप लोगों को थोड़ा बेटर या थोड़ा अच्छा वाला चाहिए तो आप लोग मोतुल के नॉर्मल engine oil के लिए जा सकते हो, या फिर जो है वो आप लोग कैस्ट्रोल का engine oil यूज़ कर सकते हो। नॉर्मल engine oil में वो भी काफ़ी अच्छा आता है। इसके अलावा डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको कौन सा कंपनी का ही लेके यूज़ करना है, तो आप वो भी यूज़ कर सकते हो। अब दूसरा हम लोग यहाँ पे बात करते हैं जो आता है मिडल कैटेगरी के अंदर, यानी कि जिनको जो है वो सिटी ट्रैफिक बहुत ज़्यादा फेस करना है, उसके अलावा सिटी में पकड़ लो 20 किलोमीटर या 25 किलोमीटर तक का राइड करना है डेली, या फिर जिनको जो है वो ओकेशनली जो है वो मतलब कभी-कभी जो है वो टूर पर जाना है, तो उनको कौन सा engine oil यूज़ करना चाहिए। तो मैं उनको ज़्यादा करके रिकमेंड करूंगा go for semi synthetic engine oil, क्योंकि सेमी सिंथेटिक engine oil तो जो है वो आप लोगों को अच्छा परफॉर्मेंस भी दे देगा, साथ में आप लोगों के मतलब ज़्यादा कॉस्टली भी नहीं है, तो आप लोग उसको आराम से यूज़ कर सकते हो। अच्छा स्मूथनेस आप लोगों को दे देगा इंजन के अंदर, और जो है वो गियर्स भी शिफ्ट अच्छे होंगे, और जो ट्रैफिक में हीट होने वाला चीज़ है वो भी थोड़ा सा कम हो सकता है। तो सेमी सिंथेटिक engine oil आपके लिए काफ़ी अच्छा चॉइस हो सकता है। इवन जब आप लोग लॉन्ग राइड पे जाओगे और जहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा हाई स्पीड पे कंटिन्यूसली bike को भगाना है, वहाँ पे नॉर्मल engine oil के मुकाबले सेमी सिंथेटिक engine oil आपको काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देगा। इंजन जो है वो आप लोगों का सही रहेगा और आप लोग को bike चलाने में भी ज़्यादा मज़ा आएगा, लेस वाइब्रेशन आप लोगों को एक तरीके से अपने इंजन के अंदर मिलेंगे। तो लास्ट में हम लोग बात करते हैं कि फुल्ली सिंथेटिक engine oil आप लोगों को कब चाहिए। जो लोग हार्डकोर राइडर्स हैं, जो लोग अपनी bike को अल्टीमेट जगह तक, अल्टीमेट टाइम तक पुश करते हैं, तो उनको डेफिनेटली जाना चाहिए फुल्ली सिंथेटिक engine oil के लिए। उसके बाद दूसरी चीज़ के बारे में बात करें कि आप लोगों का bike जो है वो ज़्यादा पावरफुल है, आप लोगों को ज़्यादा स्पीड में आप लोग उसको चलाते हो, ज़्यादा ट्रैफिक में आप लोग उसको लेके जाते हो, और आप लोगों का जो डिस्टेंस है वो बहुत ज़्यादा है, पकड़ लो thirty thirty five kilometres per day या फिर उससे भी ज़्यादा है, तो आप लोग वैसे सिचुएशन में जा सकते हो फुल्ली सिंथेटिक engine oil के लिए। अब फुल्ली सिंथेटिक engine oil में भी बहुत सारी कंपनियां हैं, आप लोग मोतुल ट्राई कर सकते हो। मोतुल मैंने पर्सनली यूज़ किया, बहुत ही अच्छा आता है। बट उसके अलावा अगर आप लोगों को जो है दूसरा जाना है तो आप लोग अगेन कंपनीज का भी अपना फुल्ली सिंथेटिक engine oil आता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो, क्योंकि वो उसकी क्वालिटी अच्छी होती है। खास करके कुछ इंडियन कंपनीज को छोड़ के, लाइक बजाज, टीवीएस, हीरो, उनको छोड़ के बाकी की जो जापानीज ब्रांड की है या फिर से उनका जो engine oil है वो काफ़ी अच्छा होता है, तो आप लोग वो भी पर्सनली यूज़ कर सकते हो। नहीं तो आप लोग जो है वो पर्सनली जाके मार्केट से परचेस करके उनको दे सकते हो सर्विसिंग के टाइम पे कि भाई मुझे ये engine oil चाहिए, ये engine oil change कर दो। engine oil आप लोगों को कितने टाइम के अंदर चेंज करना चाहिए उसके बारे में भी मैं आपको बताऊं तो जैसे आप लोगों का नॉर्मल या लोकल यूज़ है, जैसे मैंने आपको बोला कि पहला बंदा जो है जिसका डेली ट्रैवल टेन किलोमीटर्स के अंदर ही है, तो वैसा जो बंदा है उसको मैं आप बोलूँगा कि ज़्यादा करके 2000 से लेके 3000 किलोमीटर के बीच में उसको engine oil change करना चाहिए। अगर नॉर्मल engine oil वो जल्दी चेंज कर रहा है तो बहुत ही अच्छी बात है, लाइक 1000 1500 किलोमीटर्स के बाद, क्योंकि वो अपने bike को ज़्यादा पुश नहीं कर रहा है, नॉर्मल जगह पर चला रहा है, तो वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। अब दूसरे कैटेगरी के बंदे के बारे में बात करते हैं जिनका जो ट्रैवल है वो ज़्यादा, जिनका ट्रैफिक में ज़्यादा सफ़र करना है, जिनको ओकेशनली राइड पे भी जाना है, तो वैसे सिचुएशन में मैं बोलूँगा कि जनरली जो है वो 2500 या फिर 3000 किलोमीटर के आसपास जो है वो engine oil change कर लो, बहुत ही अच्छा। अगर उसके पहले करवा रहे हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, आपका इंजन काफ़ी लॉन्ग टाइम तक रहेगा। क्योंकि ऐसा होता है कि जब आप अपना bike के अंदर engine oil अच्छे तरीके से चेंज करते हो, उसको सही तरीके से मेंटेन करते हो, तो आपके bike का इंजन का लाइफ बढ़ जाता है। वही चीज़ जो होता है कि जब आप लोग कुछ bike देखते हो तो यार यार पाँच साल दस साल तक अच्छे से चल रहा है, लेकिन वही सेम जगह पर आप लोग कुछ bike देखते हो तो दो या तीन साल में जो है वो ख़राब हो जाते हैं, उनका engine oil, उनका इंजन जो है वो जवाब देने लगता है। तो वैसा सिचुएशन इसीलिए होता है ताकि सही टाइम पे bike की मेंटेनेंस सही तरीके से नहीं की जाती है। engine oil सही टाइम पे चेंज करोगे तो आपके bike का लाइफ जो है वो भी बढ़ेगा। अब बात करते हैं लास्ट में जो तीसरा है फुली सिंथेटिक वाले के लिए। तो फुली सिंथेटिक के लिए क्योंकि उनका परफॉर्मेंस ज़्यादा है तो मैं ज़्यादा करके रिकमेंड करूंगा कि 2000 से लेके 3000 किलोमीटर के बीच में चेंज करो, क्योंकि आप लोग अपने bike को अल्टीमेट लेवल तक पुश कर रहे हो, आपका जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी सही है, परफॉर्मेंस काफ़ी सही चाहिए इंजन से, और आप लोग जो है वो काफ़ी लंबा राइड भी कर रहे हो, तो वैसे सिचुएशन में ये बहुत ही अच्छा चीज़ है कि आप लोग 2000 से लेके 3000 किलोमीटर के बीच में अपना engine oil change करो। तो जनरली ऑल ओवर आप अगर आप लोग देखोगे तो 2000 किलोमीटर्स एक सही तरीके से आ रहा है, जहाँ पे आप लोग कोई भी तरीके का engine oil जो मैं बोलूँगा कि चेंज करने के लिए। परफॉर्मेंस जिनका ज़्यादा है वो लोग, मतलब जो लोग fully synthetic engine oil use करते हैं वो 5000 या 10000 किलोमीटर तक भी सेम engine oil रख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट इंडिया में जो एक तरीके से वेदर मैं आपको बोलूँ तो वेदर कंडीशन बहुत तरीके से अलग अलग होती है। जैसे विंटर में अगर आप लोग सेम engine oil ज़्यादा टाइम तक रखोगे तो चलेगा, बट समर में आप लोग ज़्यादा टाइम तक नहीं रख सकते क्योंकि फिर वो engine oil जवाब देने लगेगा। तो आप लोगों को मैं डेफिनेटली यही बोलूँगा कि जल्दी जितना जल्दी हो सकता है उतना जल्दी engine oil को चेंज करो। So guys I think so that's it from my side. अगर आप लोगों को ये वीडियो में कुछ चीज़ अच्छा लगा रहेगा, कुछ आप लोगों को नया सीखने के लिए मिला रहेगा, तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को कोई भी तरीके का डाउट रहेगा किसी भी चीज़ से रिगार्डिंग तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो। Thank you so much guys for watching, bye bye and good luck.